Kumar Vishwas ने कुछ कहा है। आपको बता दें, आम आदमी पार्टी के नेता Kumar Vishwas से बात की है हमारे संवाददाता रोशनी ठोकने ने। उन्होंने Kiran Bedi को लेकर कुछ बातें कही है। क्या कुछ कहा है, आइए सुनते हैं।
आम आदमी पार्टी के नेता Kumar Vishwas जी हमारे साथ हैं। कुमार जी, आपसे जानना चाहूंगी, Kiran Bedi प्रो बीजेपी रही हैं, एजेंट का भी आपने नाम लिया है, क्या वजह है इसकी, क्या मतलब निकाले?
नहीं, वो बीजेपी सिंपैथाइजर रही है, ये मैंने कहा उनके लिए, और वो सभी जानते हैं इस बात को। जितने भी एक निजी चैनल के साक्षात्कार में पार्टी बनने से पहले अरविंद ने भी खुलासा किया था कि वो उनसे मिलने गए थे, तो उन्होंने कहा था बीजेपी पर हमला मत करिए। और आपको याद हो कि कोयले के आंदोलन के दौरान उस एक दिन में वो रिफ्ट बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, क्योंकि वो चाहती थी कि सिर्फ मनमोहन सिंह और सोनिया गांधी के दरवाजे पर प्रदर्शन करें। हमारा कहना था कि वसुंधरा राजे सिंधिया जी जो राजस्थान की मुख्यमंत्री हैं, शिवराज चौहान जी मध्य प्रदेश और रमन सिंह जी, इन तीनों ने भी बिना निविदा कराए, बिना टेंडर कराए कोयला खदान आवंटित करने की सिफारिश के खत प्रधानमंत्री को लिखे थे, जिनको आधार प्रधानमंत्री ने उस आवंटन के लिए भी बनाया था। तो हमारा कहना था भाई इनकी क्यों रुचि थी कोयला दूसरे को दिलवाने में? पता चला कि वो नितिन गडकरी जी के सहयोगी थे, पार्टनर थे संचेती साहब, जिनको दिलाए जा रहे थे कोयले की खदान। तो भाई सभी आरोपी हुए और बाद में सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को माना भी कि एनडीए सरकार और यूपीए सरकार दोनों ने ही गलत तरीके से इस भारत माता के कोयले का सौदा किया और वो सारे खदान निरस्त किए गए। इसका मतलब उन्होंने भी प्रस्तुत किया, तो उन्होंने मना कर दिया।
जब जब
उन्होंने कहा नितिन गडकरी के दरवाजे पर नहीं होना चाहिए प्रदर्शन। जब पूरी आ, आ, इंडिया अगेंस्ट करप्शन ने निर्णय लिया कि नहीं प्रदर्शन तो होगा, सब दोनों पर होगा, तो फिर वो उस दिन आई नहीं, उन्होंने फ़ोन भी पिक नहीं किया। फिर बाद में उन्होंने मीडिया को बुला के कह भी दिया, जो मीडिया बाइट्स आप YouTube पर देख सकती हैं, आप ही के चैनल ने भी चलाई, जिसमें उन्होंने कहा कि केवल रूलिंग पार्टी से सवाल पूछना चाहिए, वो रूल में है, उससे सवाल पूछो। तो वो शुरू से चाहती थी कि
लेकिन लेकिन एक सवाल यहाँ पर ये उठता है कि जब आप सभी जानते थे कि इंडिया अगेंस्ट करप्शन के दौरान वो प्रो बीजेपी थी, तब फिर आप लोगों ने कुछ क्यों नहीं कहा उस दौरान?
नहीं क्या कर सकते, उसमें बहुत सारे pro BJP, pro Congress, pro communism, centrist, leftist सब थे उसमें। तो भाई इस आंदोलन के शुरू होने से पहले कोई किसी को वोट देता होगा कि नहीं देता होगा? मैं किसी को वोट देता हूँगा ना देता हूँगा, तो जिस पार्टी को मैं वोट दूंगा उसका प्रो हो जाऊंगा। लेकिन वो चाहती थी कि बीजेपी नेताओं से बातचीत की जाए, बीजेपी नेता इसमें अपना इनपुट दें, और सदा अन्ना चूंकि लीड कर रहे थे, अन्ना फेस थे, और उनका जो स्वर था वो बहुमत में नहीं आता था, और हम सदा ये कहते थे हम करप्शन के खिलाफ हैं। तो आंदोलन इंडिया अगेंस्ट करप्शन था, India against Congress, India against BJP नहीं था। करप्शन जहां भी होगा उसके विरोध में बोला जाएगा, और जो बातें
आम आदमी पार्टी के नेता Kumar Vishwas जी हमारे साथ हैं। कुमार जी, आपसे जानना चाहूंगी, Kiran Bedi प्रो बीजेपी रही हैं, एजेंट का भी आपने नाम लिया है, क्या वजह?